हेलो एवरीवन, हमारा नेक्स्ट चैप्टर है वैदिक काल। ठीक है, यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो इसमें दिया हुआ है विचारक वगैरह दिए हुए हैं, हम पहले ये वाला ये कवर करेंगे। तो इसमें दिए हुए हैं इतिहासकार, ठीक है, जैसे उन्होंने अलग अलग इतिहासकारों ने आर्यों के जो मूल निवास हैं उनके बारे में बताया है। ठीक है, कौन किसको मानता था, कहाँ का आया हुआ। तो जो एल डी कल साहब हैं उन्होंने कश्मीर बोला, ठीक है, कल जो और ये हिमालयी क्षेत्र, तो कल को कश्मीर से जोड़ दीजिए। ठीक, पी गंगानाथ झा जो थे वो ब्रह्मर्षि देश को मानते थे। अविनाश चंद्र दास जो थे वो सप्त सैंधव प्रदेश को मानते थे। डी एस त्रिवेदी साहब त्रिवेदी वेदिका को मानते थे, त्रिवेदी वेदिका। गार्डन चाइल्ड जो थे वो दक्षिणी रूस को मानते थे। मैक्स मूलर थे मध्य एशिया को मानते थे। बाल गंगाधर तिलक उत्तरी ध्रुव, दयानंद सरस्वती तिब्बत, हर्ट एवं पेनका जर्मनी, गाइल्स हंगरी। तो हमें क्या याद हो गया? हमें याद हो गया कश्मीर कल, ब्रह्मर्षि गंगानाथ झा, ठीक है, देविका वेदिका, सॉरी <laughs> देविका त्रिवेदी, देविका त्रिवेदी कर दीजिएगा, ठीक है। उसके अलावा ये दो इम्पोर्टेंट हैं हमारे अपने हैं, तो इनका थोड़ा सा इम्पोर्टेंट हो जाता है। मैक्स मूलर का भी इम्पोर्टेंट है, मैक्स मूलर मध्य एशिया, मैक्स मध्य, ठीक है, और गंगाधर तिलक उत्तरी ध्रुव और दयानंद सरस्वती तिब्बत, ठीक है। अभी हम क्वेश्चन आंसर करेंगे तो एक बार रिवाइज होगा और हमें धीरे धीरे याद हो जाएगा। ठीक, तो वैदिक काल जो था इसको दो भागों में बांटा गया, ऋग्वैदिक काल पूर्व या फिर पूर्व वैदिक काल जिसका टाइमलाइन था 1500 से 1000, फिर उत्तर वैदिक काल आया तो इसका टाइमलाइन क्या था 1000 से 600 ईसा पूर्व। ठीक है, वॉइस ठीक है, ठीक है, आगे चलते हैं। आम, ये देख लीजिए, नदियाँ, नदियों के बारे में दिया हुआ है कि किसको क्या कहा जाता था। तो अस्कनी चिनाब को कहते थे, व्यास विपासा, देखिए ये भी व से चालू है और ये भी व से चालू है, ठीक है, विपासा व्यास, परुष्णी रावी, परुष्णी रावी, वितस्ता झेलम, कुभा काबुल, कुभा काबुल एक जैसे हैं, कुभा का से, क्रुमु कुर्रम ये एक जैसे हैं, क्रुमु कुर्रम, गोमती गोमल, ये तो बिल्कुल लग ही रहा है कि गोमती गोमल एक जैसे हैं, स्वास्थ्य स्वास्थ्य भी एक जैसा लग रहा है, सदानीरा गंडक, शुतुद्री सतलज, दृष्टति घग्गर। फिर से आ जाइए एक बार रिपीट करते हैं।
हम्म, अस्कनी चिनाब, उप्स ये क्या हो गया, हम्म, अस्कनी चिनाब, विपाशा व्यास, परुष्णी रावी, वितस्ता झेलम, कुभा काबुल, क्रुमु कुर्रम, गोमती गोमल, सुवास्तु स्वात, सदानीरा गंडक, शुतुद्री सतलज, दृष्टवती घग्गर। ठीक है, आगे चलते हैं। ये आ जाइए, मंडल दिए हुए हैं ऋग्वेद के जो भी मंडल हैं और उनके रचयिताओं के नाम दिए हुए हैं। प्रथम मंडल किसने, इनके रचयिता कौन थे? मधु मधुच्छ छमदा मेधातिथि। ठीक है, सेकंड है, सेकंड मंडल गृत्समद, तीसरा है विश्वामित्र, ये याद करिए, तीसरा विश्वामित्र। सब कुछ ऐसा नहीं हो सकता कि दसों का दसों रट जाए, ठीक है, जो उसमें से हमको ठीक लगेगा, याद करने में आसान लगेगा, वो हम याद कर लेंगे। बाकी क्वेश्चन आंसर करेंगे तो ये पता चल जाएगा कि इम्पोर्टेंट कौन सा है। तीसरा विश्वामित्र, चौथा वामदेव, पांचवा अत्रि, छठा भारद्वाज, सातवां वशिष्ठ, अष्ट अष्टम वाला कौन सा है? कण्व, आंगिरस, नवम सोमदेवता और अन्य ऋषि, दशम विमदा, इंद्र, शची और अन्य। ठीक है, वापस से रिपीट करते हैं, दसवें से स्टार्ट करते हैं। दसवां मंडल कौन सा है? तो कौन थे? विमदा, इंद्र, शची, अन्य। नवा सोम देवता, अन्य, नवा नवा सोम, ये याद हो जाएगा, नवा सोम। अष्टम कौन सा है? कण्व, आंगिरस, अष्टम आंगिरस, अष्टम आंगिरस। सातवां वशिष्ठ, सात वशिष्ठ, छठा भारद्वाज, पांचवा अत्रि, चौथा वामदेव, तीसरा विश्वामित्र, दूसरा गृत्समद और पहला मधुच्छ मधुच्छमदा मेधातिथि। मेधातिथि याद हो सकता है, पहला मेधातिथि। और वैसे भी ये सबसे ज़्यादा कठिन वाला नाम है, आप इसको पहले पे रखो, ठीक है, पहला। कुछ कुछ छोटी मोटी इधर उधर से ट्रिक्स बना के कर लेंगे, ठीक है। ये हो गया हमारा। और एक ये देख लीजिए, ठीक है, शब्दावली, शब्दावली ऋग्वैदिक काल की शब्दावली। तो नीवी किसको कहते थे? कमर के नीचे पहने जाने वाला ये वस्त्र था, ठीक है, नीवी, नीवी नीचे, ठीक, नीवी नीचे। वासस क्या था? कमर के ऊपर पहना जाना, पहने पहने जाने वाला वस्त्र था। अधिवासस क्या था? ऊपर से धारण किया जाने वाला चादर या ओढ़नी। अधि से तो थोड़ा लग भी रहा है एक्स्ट्रा कुछ, ठीक है। तक्षा बढ़ई, कर्मा धातु कर्म वाले, और वेकनाट सूदखोर, अरित्र पतवार, अरित्री नावक, ठीक है, नाविक। आ जाइए नीचे से रिपीट वापस से। अरित्री नावक, नाविक जो है, अरित्र पतवार, वेकनाट सूदखोर, वेकनाट सूदखोर, कर्मा धातु कर्म करने वाले, तक्षा बढ़ई, अधिवासस ऊपर से ओढ़ी गई या शॉल बोल लीजिए सीधे सीधे शॉल, और वासस कमर के ऊपर पहने जाने वाला वस्त्र, नीवी नीचे पहने जाने वाला वस्त्र। ठीक, आगे चलते हैं, ये देख लीजिए। अच्छा, विभिन्न दिशाओं में राजाओं के विभिन्न नाम। अब मान लीजिए कोई राजा है, उसने पूर्व में गया और उसने कोई साम्राज्य जीत लिया, तो उसको क्या कहेंगे? सम्राट। पश्चिम में गया तो क्या कहेंगे? स्वराट। उत्तर में गया विराट, दक्षिण में भोज और मध्य में राजा। एक डायग्राम बनाइए, पूर्व में सम्राट कर दीजिए, पश्चिम में स्वराट कर दीजिए, स्वराट कर दीजिए, उत्तर में विराट कर दीजिए, दक्षिण में भोज कर दीजिए और मध्य में राजा कर दीजिए, राजा। ठीक, आ जाइए आगे। एक और बॉक्स देखिए, शतपथ ब्राह्मण में सर्वाधिक बारह रत्नों का उल्लेख है। रत्न, ठीक है, तो पुरोहित राजा का प्रमुख परामर्शदाता, सबसे इम्पोर्टेंट तो यही लग रहा है भाई, राजा को एडवाइस देना आसान काम तो नहीं है, पुरोहित हो गए। अच्छा, ये कुछ अमित शाह जैसा है क्या? तो छोड़िए आगे चलते हैं। सेनानी, सेना का प्रमुख, ठीक है, ये तो नाम मैच कर रहा है सेनानी। ग्रामीण या ग्रामीणी, ग्राम का मुखिया, ये भी मैच कर रहा है ग्राम से ग्रामीणी। महिषी राजा की पत्नी, महिषी राजा की पत्नी। सूत क्या है? रथ सेना का नायक है सूत, ठीक है। आ, थोड़ा सा अगर बुरा ना माने तो उसका एक ट्रिक बता सकती हूँ। जैसे कर्ण को सूत पुत्र कहा जाता था और जो सूत होते थे वो एक्चुअली रथ, रथकार भी बहुत अच्छे होते थे, रथ बनाते थे वो, ठीक है। तो उसको आपस में मैच कर लीजिए, याद हो जाएगा। रथ सेना का नायक, और वो रथ बहुत अच्छा चलाते थे कर्ण, ठीक है। संग्रहीता कोषाध्यक्ष, संग्रहीता कोषाध्यक्ष, संग्रह कर रहे हैं कोष का, मतलब कोष में जाके सारा धन डाल रहे हैं, ठीक है। संग्रहीता संग्रह करना। भाग दूध, ये क्या है? कर एकत्र करने वाला अधिकारी था भाग दूध। और अक्षवाप कौन है? अक्षवाप कौन है? आय व्यय गणनाध्यक्ष, द्यूत क्रीड़ा में राजा का मित्र।
द्यूत क्रीड़ा और वो बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं, क्या खेलते थे, पासे वगैरह ये सब जो खेलते थे उसमें, तो वो उसमें उनका मित्र होते थे अक्षवाप। पालागल विदूषक, शास्त्री या शता, प्रतिहारी, दौवारिक। इस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं। मोस्टली मिडिवल इंडिया, मिडिवल से आते हैं, लेकिन आते हैं इस तरह के क्वेश्चन। ठीक है, फिर से एक बार हम रिवाइज करेंगे। ओके, पहले मैं इसे क्लियर कर दूं। ठीक है, तो सॉरी एक सेकेंड। ठीक है, आ जाइए फिर से देखते हैं। पुरोहित क्या थे? राजा का परामर्श। ठीक है, सेनानी सेना प्रमुख हो गया, ग्रामणी ग्राम का मुखिया हो गया, महिषी राजा की पत्नी हो गई, सूत क्या था? रथ, सूतपुत्र, कर्ण, ऐसा करके याद कर लीजिए। संग्रहिता कोषाध्यक्ष, सारा संग्रह करके कोष में उसका डाल देता था। ठीक है, वैसा भागदूत कौन था? कर एकत्र करने वाला अधिकारी, भागदूत कर। और अक्षवाप कौन था? जो राजा को हेल्प करता था खेलने वेलने में, आय व्यय गणनाध्यक्ष, दूत क्रीड़ा में राजा का मित्र। और पालागल कौन था? विदूषक था। और इसके बाद शास्त्री या शता, प्रतिहारी या दौवारिक। ठीक है, कुछ तो याद हो गया होगा, कुछ आगे क्वेश्चन आंसर करेंगे तो हो जाएगा। ठीक है, आर्य शब्द किसको दिखाता है? श्रेष्ठ वंश को। मैं एक जगह पढ़ रही थी, उसमें ये भी दिया हुआ था कि निर्जाति समूह को भी दिखाता है, लेकिन आप इसमें जो दिया हुआ है हम उसी को सही मानेंगे। आर्य शब्द किसको इंगित करता है? श्रेष्ठ वंश को। आर्य प्राचीन भारतीय, भारत यूरोपीय एवं प्राचीन ईरानी भाषा बोलने वाले के लिए प्रयुक्त शब्द है। ठीक है, कि कौन किसको हम बोल रहे हैं आर्य? जो भारत यूरोपीय एवं प्राचीन ईरानी भाषा बोलने वाले लोग थे। वैदिक संस्कृति में आर्य शब्द श्रेष्ठ, शिष्ट अथवा सज्जन तथा नैतिक अर्थ में महाकुल, कुलीन, सभ्य, साधु आदि के लिए प्रयुक्त हुआ है। सारणाचार्य ने अपने ऋग्भाष्य में आर्य का अर्थ विज्ञ, यज्ञ का अनुष्ठाता, विज्ञ श्रोता श्रोता और आदरणीय अथवा सर्वत्र गंतव्य, उत्तम वर्ष, मनु, कर्मयुक्त और कर्मानुष्ठान से श्रेष्ठ आदि बताया है। इतना सब याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस आप जो हम देख रहे हैं, जो सुन रहे हैं, बस उतना काफ़ी है, लेकिन याद करने की इतना ज़रूरत नहीं है। अतः आर्य संस्कृत भाषा का शब्द है जिसका अर्थ श्रेष्ठ या कुलीन होता है, ये याद करना था बस। क्वेश्चन सेकंड, क्लास की संस्कृति में आर्य शब्द का अर्थ है क्या है? उत्तम व्यक्ति। क्वेश्चन नंबर थर्ड, सबसे पुराना वेद ऋग्वेद। ठीक है, इतनी बार पूछा गया है।
चार वेद हैं, ठीक है। सबसे प्राचीन ऋग्वेद। त्रयी, त्रयी किसको बोला जाता है? तीन वेदों को बोला जाता है। इसमें अथर्ववेद नहीं आता है। कौन आता है? ऋग, यजुर्वेद, सामवेद। क्वेश्चन नंबर फाइव, किस वैदिक ग्रंथ में वर्ण शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है? तो ऋग्वेद में मिलता है। वर्ण, ऋग्वेद। ऋग्वेद में वर्ण शब्द का अर्थ के रंग के अर्थ में तथा कहीं-कहीं व्यवसाय चयन के अर्थ में प्रयुक्त हुआ है। मतलब उसका अर्थ क्या हुआ? रंग या फिर व्यवसाय चयन। आर्यों को गौर वर्ण या दासों को कृष्ण वर्ण का कहा गया है। आर्य कहते हैं गौर वर्ण और दास कैसे थे? कृष्ण वर्ण। कृष्ण मतलब काला से है। ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में सर्वप्रथम शूद्र शब्द मिलता है। ऋग्वेद दसवां मंडल, पुरुष सूक्त, शूद्र। क्वेश्चन नंबर सिक्स, वर्ण व्यवस्था से संबंधित पुरुष सूक्त मूलतः पाया जाता है। अभी हमने देखा ऋग्वेद। क्वेश्चन नंबर सेवन, इसमें आपको मिलान करना है। ओके, आ जाइए। ऋग्वेद में ईश्वर महिमा के बारे में बताया गया है, तो बी का पहला हो जाएगा। बी का पहला कहीं है, ये वाला हो गया, ठीक है। हम आंसर में देख लेते हैं डायरेक्ट, क्योंकि उसमें इधर उधर दिया हुआ है सारा। देखिए, अथर्ववेद औषधि, ऋग्वेद ईश्वर महिमा, यजुर कर्मकांड या बलिदान और सामवेद संगीत। साम से संगीत, शाम को अक्सर लोगों को बड़ा पसंद होता है संगीत सुनना। सब थक हार के घर आते हैं लोग, संगीत सुनते हैं, मज़े में रहते हैं। ऋग्वेद ईश्वर महिमा, अथर्व औषधि, यजुर्वेद कर्मकांड। ओके, आ जाइए क्वेश्चन नंबर एट, इसमें भी मिलान करना है, ठीक है। तो हमें जो आता है हम फटाक से वो देख लें। ऋग्वेद, ठीक है, पहला का ये हो जाएगा। और तंत्र मंत्र वशीकरण के बारे में आई थिंक यजुर्वेद में दिया गया है, देखते हैं इसका बी का दूसरा। तो ओके ओके सॉरी मेरे से गलती हो गई। सामवेद संगीत है, ठीक है, सामवेद संगीत है। ऋग्वेद में क्या है? प्रार्थनाएं हैं, स्रोत है। और इसके अलावा जो तंत्र मंत्र और वशीकरण की बातें हैं वो अथर्ववेद में है, कर्मकांड की बातें यजुर्वेद में है। सब याद करने की ज़रूरत नहीं है, दो याद कर लीजिए हो जाएगा, ठीक है। कोई दो तीन याद कर लीजिए हो जाएगा। कभी-कभी ऐसा होता है कि दो तीन आ रहे हो, मतलब दो भी आ रहे होते हैं और क्वेश्चन सॉल्व नहीं होता है, ठीक है, लेकिन फिर भी ट्राई करते हैं। अथर्ववेद में क्या है? तंत्र मंत्र वशीकरण की बातें हैं, जादू टोना है, ठीक। आ जाइए ऋग्वेद में स्रोत एवं प्रार्थनाएँ हैं, इसमें दस अट्ठाईस सूक्त हैं, दस हज़ार पाँच सौ बावन ऋचाएँ मंत्र या श्लोक हैं। यजुर्वेद में स्रोत कर्मकांड की बातें हैं, सामवेद में पद गेय के रूप में है, जो भी पद है वो गाय गाने के रूप में यानी संगीत में है, जिनको उद्गाता पुरोहित गाता कहा जाता था, उद्गाता पुरोहित गाता कहा जाता था। अथर्ववेद में बीस अध्याय अध्यायों एवं सात सौ तीस सूक्तों में तंत्र मंत्र वशीकरण अर्थात अथर्ववेद को जादू टोना, ठीक है, ऐसे जोड़ दीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित चार वेदों में से किस एक में जादुई माया और वशीकरण की बातें हैं? तो हमने देखा अभी आ, ये हम लोग उसकी बात कर रहे हैं अथर्ववेद की। क्वेश्चन नंबर टेन, ऋग्वेद में ऋचाएँ दस अट्ठाईस ऋचाएँ। अब यहाँ क्या गड़बड़ हो गया? हाँ, गड़बड़ ये हुआ कि दस अट्ठाईस सूक्त हैं, ठीक है, ऋचाएँ नहीं हैं। और ये जो दस पाँच सौ बावन है वो ऋचाएँ हैं, दस पाँच सौ बावन, ये देखिए दस पाँच सौ बावन, ठीक है, ये ऋचाएँ हैं और यहाँ पे ऋचाएँ दी ही नहीं हुई हैं, तो ये गलत हो जाता है क्वेश्चन। ऋग्वेद है क्या है? स्रोतों का संकलन है। आ जाइए अब इसे मिलान करना है, तो ऋग्वेद ऐतरेय से जोड़ दीजिए, सामवेद पंच से जोड़ दीजिए और अथर्ववेद गोपथ, यजुर्वेद शतपथ, दो याद करना पड़ेगा, ठीक है। ऋग्वेद ऐतरेय, ऋग्वेद ऐतरेय, ठीक, और एक याद कर लीजिए यजुर्वेद शतपथ, ठीक है। फिर से रिवाइज करते हैं, ऋग्वेद ऐतरेय, सामवेद पंचविश, अथर्ववेद गोपथ और यजुर्वेद शतपथ। आ जाइए अगला, निम्नलिखित में से कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ ऋग्वेद से संबंधित है? तो ये ऋग्वेद से अभी हमने देखा ऐतरेय। क्वेश्चन नंबर थर्टीन हो गया। ब्राह्मण ग्रंथ यज्ञों तथा उनके अनुष्ठान के विधि विधानों के संबंध में जानकारी देते हैं। ऐतरेय ब्राह्मण तथा कौशिकी ब्राह्मण ऋग्वेद से संबंधित है। ऋग्वेद में दो हैं, ठीक है, ये ब्राह्मण है, तो एक तो है ये ऐतरेय और दूसरा कौशिकी। पंचविश या तांड्य ब्राह्मण तथा जैमिनी सामवेद से रिलेटेड है। अब सामवेद का याद कीजिए, सामवेद का कौन है? पंचविश है, तांड्य है और जैमिनी है, तीन है इसमें। और शतपथ ब्राह्मण में यजुर्वेद से तथा जबकि गोपथ जो है अथर्ववेद से संबंधित है। गोपथ अथर्व, गोपथ अथर्व और शतपथ यजुर्वेद, ठीक है, याद हो जाएगा, डोंट वरी, एक दो बार रिवाइज करेंगे याद हो जाएगा। गोपथ अथर्व।
आगे चलते हैं फिफ्टीन, ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? तो ये नौवां मंडल है, टोटल दस मंडल हैं और नौवां जो है वो सोम को समर्पित है। और इसमें 114 जो सूक्त हैं सूक्त हैं वो सोम को समर्पित हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, ऋग्वेद संहिता का नौवां मंडल पूर्णतः किसको संबंधित है? तो ये है सोम और इससे पेय, ठीक है, नामकृत देवता के बारे में बताया गया उसमें। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, यज्ञ संबंधी विधि विधानों के बारे में यजुर्वेद। देखिए यज्ञ और यजु एक जैसे लग रहे हैं, यज्ञ यजु में होगा, यह से स्टार्ट है दोनों। यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता यजुर्वेद से चलता है। यजुर्वेद के दो भाग हैं, शुक्ल और, अब ये याद करने वाले हैं, टू स्टार लगाइए। यजुर्वेद के दो भाग कौन से हैं? शुक्ल वेद और शुक्ल यजुर्वेद और कृष्ण यजुर्वेद। क्वेश्चन नंबर एटीन, निम्नलिखित में से किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? तो सामवेद का है, ठीक है। इसका संकलन यानी सामवेद का जो संकलन है वो ऋग्वेद पर ही आधारित है। आ जाइए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। अच्छा, पहले हम जो अठारहवां क्वेश्चन था उसका एक्सप्लेनेशन देख लें। सामवेद में अठारह पचहत्तर ऋचाएँ हैं, जिनमें से समानता मत के अनुसार पचहत्तर, जबकि कुछ विद्वानों के अनुसार निन्यानवे को छोड़कर सभी ऋग्वेद में उपलब्ध हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये इस पर आधारित था। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, भारत के किस स्थल की खुदाई से लौह धातु के प्रचलन के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं? तो यह अतरंजी खेड़ा था। देखिए अहिछत्र, अतरंजी खेड़ा, आलमगीरपुर, मथुरा, रोपड़, श्रावस्ती, काम्पिल आदि स्थलों से की खुदाइयों से लौह युगीन संस्कृति के अवशेष मिले हैं। इंपॉर्टेंट टू स्टार। अहिछत्र, अतरंजी खेड़ा, आलमगीरपुर, मथुरा, रोपड़, श्रावस्ती, काम्पिल, ठीक है, इन सबसे लौह युगीन संस्कृति के अवशेष मिले हैं। अतरंजी खेड़ा से लौह धातु मल तथा धातु शोधन में प्रयुक्त होने वाली भट्टियाँ मिली हैं, भट्टियाँ मिली हैं, ठीक है, जिनके यह संकेत, जिनसे यह संकेत मिलता है कि यहाँ लौह धातु को गलाने का कार्य स्थानीय रूप से होता था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, उपनिषद पुस्तकें हैं, दर्शन पर आधारित हैं ये। उपनिषद दर्शन पर आधारित पुस्तकें हैं, देन इन्हें वेदांत भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, उपनिषदों का मुख्य विषय कौन सा है? दर्शन है। निम्नलिखित में से किस एक वैदिक साहित्य में मोक्ष की चर्चा की गई है? तो ये उपनिषद में की गई है। वेदों में मोक्ष शब्द प्रयुक्त नहीं हुआ है, ठीक है, टू स्टार, वेदों में मोक्ष की बात ही नहीं की गई है, लेकिन उपनिषदों में प्रथम बार मोक्ष की चर्चा मिलती है। यह शब्द श्वेता श्वेताश्वर उपनिषद में पहली बार आया है। अगेन स्टार लगा लीजिए।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, आध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम संवाद कठोपनिषद। ठीक है, कठोपनिषद में क्या है, यम और नचिकेता का संवाद मिलता है, जिसमें आचार्य यम ने नचिकेता को क्या बोला कि न इस आत्मा का कभी जन्म होता है, न इसकी कभी मृत्यु होती है, यह अजन्मा है, नित्य तथा शाश्वत है। और कठोपनिषद कृष्ण यजुर्वेद का उपनिषद है। टू स्टार। कठोपनिषद किसका उपनिषद है? कृष्ण यजुर्वेद का है। देखिए क क से स्टार्ट है, कुछ कुछ थोड़ा बहुत हिंट मिलेगा, क कृष्ण। अच्छा, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, नचिकेता आख्यान का उल्लेख मिलता है, हमने देख लिया है already. Question number twenty five, Upanishad काल के राजा अश्वपति शासक के कहाँ के शासक थे? के के के। उपनिषदों में राजा, उपनिषदों में वर्णित राजाओं में विदेह के राजा जनक, यानी कि सीता जी के पापा, पांचाल के राजा प्रवाह प्रवाहण जाबाली, के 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 राजा अश्वपति, काशी के राजा अजातशत्रु प्रमुख थे। कौन कहाँ का था? देख लिए, विदेह, जनक, पांचाल, प्रवाहण जाबाली, के के अश्वपति, काशी अजातशत्रु, काशी अजातशत्रु। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, निम्नलिखित में से वैदिक साहित्य का सही क्रम कौन सा है? तो ये है वैदिक संहिताएं, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद। फिर से आ जाइए, वैदिक संहिता, संहिताएं, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद। ठीक है, ये बोलने में बड़ा आसान लग रहा है ना, वैदिक संहिताएं, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद, बस इसी फ्लो में याद रखना है। वैदिक संहिताएं, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित, तो सर्वाधिक वर्णित कौन सी है? ये है। और सबसे ज़्यादा पवित्र कौन है? तो वो थी, क्या नाम है उनका? सरस्वती। वर्णित होना अलग बात है, सबसे ज़्यादा बात की गई है। ठीक है, सिंधु नदी। सिंधु नदी का ऋग्वैदिक काल में सर्वाधिक महत्व था, इसी कारण इसका उल्लेख ऋग्वेद में सर्वाधिक हुआ। सिंधु नदी को उनके आर्थिक महत्व के कारण हिरण्यनी कहा गया है। टू स्टार कि किसको कहा गया है? हिरण्यनी सिंधु को कहा गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, ऋग वैदिक नदी अस्कनी की पहचान निम्न निम्नांकित नदियों में से किस एक के साथ? अस्कनी चिनाब, अस्कनी चिनाब। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, ऋग्वेद में निम्नांकित किन नदियों का उल्लेख अफगानिस्तान के साथ आर्यों के संबंध में सूचक है? तो ये है कुभा कुर्मु। देखिए, कुभा काबुल, क्रुमु कुर्रम, गोमती गोमल, स्वास्तु स्वात आदि नदियां अफगानिस्तान में <coughs> सॉरी आदि जो नदियाँ अफ़गानिस्तान में बहती थीं, इन नदियों के उल्लेख से स्पष्ट होता है कि आर्यों का अफ़गानिस्तान के साथ गहन संबंध था। कौन कौन सा? कुभा, कुर्रम, गोम, गोमती, ये हमारी वाली गोमती नहीं है, उनकी वाली अफ़गानिस्तान वाली है। सुवास्तु नदियाँ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी, वैदिक नदी कुभा का स्थान कहाँ निर्धारित है? तो हमने देखा अफ़गानिस्तान में है। क्वेश्चन नंबर थर्टी का ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, आ जाइए मिलान कर देते हैं। कुभा, काबुल, ठीक, परुष्णी, रावी, सदानीरा गंडक, शतुद्री, सतलज। अब आ जाइए इसका, sorry question number thirty one का ये देख लीजिए, आ जाइए। कुभा, काबुल, परुष्णी, रावी, सदानीरा गंडक और Shutudri Sutlej. Question number thirty two, कौन सी प्रथा चतुष्ट वेद का वेदोत्तर काल में प्रचलित हुई? ठीक है, तो ये इनका मानना है कि ए और सी दोनों सही है। देखिए, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष की बात कर रहे हैं ये। एक तो पहले ये समझिए कि कौन से काल की बात कर रहा है, चतुष्ट वेदोत्तर काल, ठीक है। तो इसमें चार पुरुषार्थ की बात की गई है, धर्म, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष की अवधारणा वैदिक काल में नहीं थी। इन सब की वैदिक काल में कोई बात नहीं हुई थी, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, लेकिन ये इस काल में हुई थी, चतुष्ट वेदोत्तर काल में, वेद के बाद की काल की बात कर रहा है ये, ठीक है। वैदिक काल में ऐसा नहीं हुआ था, अर्थ, धर्म, काम, मोक्ष की बात नहीं हुई थी। मोक्ष की अवधारणा पहली बार कहाँ पे मिलती है हमें? उपनिषद में मिलती है। उसी प्रकार आश्रम का प्रचलन वेदोत्तर, यानी वेद वैदिक काल जब खत्म हो गया उसके बाद वेदोत्तर काल में, उसके बाद के काल में हुआ। और आश्रम शब्द की व्युत्पत्ति श्रम धातु से हुई है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, धर्म तथा ऋत भारत की प्राचीन वैदिक सभ्यता के एक केंद्रीय विचार को चित्रित करते हैं। इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हम किसकी बात कर रहे हैं? धर्म और ऋत की। तो धर्म व्यक्ति के दायित्वों एवं स्वयं तथा दूसरों के प्रति व्यक्तिगत कर्तव्यों की संकल्पना थी, तो ठीक बात है। और क्वेश्चन नंबर और सॉरी ऑप्शन सेकंड है, ऋत मूलभूत नैतिक विधान था जो सृष्टि और उसमें अंतर्निहित सार तत्वों के क्रियाकलापों को संचालित करता था। सृष्टि और उसमें अंतर्निहित सार तत्वों के क्रियाकलापों को संचालित करता था, तो ये हो गया, दोनों सही है इसमें। क्वेश्चन नंबर ये देख लीजिए, इसमें दिया हुआ है कि प्रश्नगत दोनों कथन भारत की प्राचीन वैदिक सभ्यता के संदर्भ में सही है, अतः उत्तर कौन सा होगा? विकल्प सी होगा। वरुण देवता को वैदिक सभ्यता में नैतिक व्यवस्था, किनको? वैदिक जो जो देवता थे वरुण, उनको नैतिक सभ्यता का प्रधान माना जाता था और इसी कारण उन्हें ऋतस्य गोपा भी कहा जाता था। टू स्टार, ऋतस्य गोपा किसको कहा जाता था? वरुण को। क्यों कहा जाता था? क्योंकि वो नैतिक व्यवस्था का उनको हेड माना जाता था, प्रधान माना जाता था। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, भारतीय संस्कृति के अंतर्गत ऋत का अर्थ क्या था? प्राकृतिक नियम। ऋग्वेद में हमें धर्म के अतिरिक्त दूसरा शब्द ऋत मिलता है। सभी देवताओं का संबंध ऋत यानी कि विश्व की नैतिक और भौतिक व्यवस्था से माना गया है, मतलब इससे रिलेटेड माना गया है। ऋग्वेद में इसका वर्णन है, सृष्टि के आदि में सर्वप्रथम ऋत की उत्पत्ति हुई थी। ऋत के द्वारा विश्व में सुव्यवस्था तथा प्रतिष्ठा स्थापित होती है। यह विश्व की व्यवस्था का नियामक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, निम्नलिखित वैदिक देवताओं में किसे उसका पुरोहित माना जाता था? तो बृहस्पति। बृहस्पति जी को वैदिक देवताओं का पुरोहित माना जाता था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सी वह ब्रह्मवादिनी थी जिसने कुछ वेद मंत्रों की रचना की थी? लोपामुद्रा थी। इन लोग का नाम आता है, जैसे अपाला है, घोषा है, विश्ववारा है, लोपामुद्रा है। ठीक है, तो वैदिक साहित्य में कई ऐसी विदुषी स्त्रियों का उल्लेख मिलता है जिन्होंने वेद मंत्रों की रचना की थी। इन सब का नाम आता है, ठीक है, लेकिन इन सब का ऑप्शन में नाम नहीं है, तो हम लोग किसका है? लोपामुद्रा का है, इसलिए हम लोपामुद्रा का आंसर लगाएंगे। लोपामुद्रा कौन थी? यह अगस्त्य ऋषि की पत्नी थी। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, ऋग्वैदिक काल में निष्क शब्द का प्रयोग निष्क आभूषण के लिए होता था, परंतु परवर्ती काल में इसका प्रयोग किस लिए होने लगा? तो ये सिक्के के लिए होने लगा। वैदिक काल में सोने के हार को निष्क कहा जाता था। काल इंपॉर्टेंट है, टाइमलाइन देखिएगा। वैदिक काल में सोने को टू स्टार, सोने के जो हार थे उनको निष्क कहा जाता था। निष्क शब्द के प्रयोग ने आगे आने वाले सिक्कों के व्यवहार के मार्ग को प्रशस्त किया था। आगे देखते हैं, थर्टी सेवन हो गया, थर्टी एट पे आ जाइए। ऋग्वैदिक काल में निष्क किस अंग का आभूषण था? तो ये गले का था, ठीक है, और ये विनिमय का एक साधन भी था वैदिक काल में।
क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन प्राचीन भारत में निश, नि, निशाका जाने जाते थे, ये क्या थे? स्वर्ण आभूषण थे। बौद्ध जातक में तीन प्रकार के स्वर्ण सिक्कों का उल्लेख मिलता है। पहले जो थे वो निशाका थे, तीनों स्वर्ण सिक्के ही थे तो निशाका था या फिर निष्क था, दूसरे क्रम में सुवर्ण था और तीसरे में मशाका, निष्क, मशाका, सुवर्ण। ऐसे एक्चुअली निष्क, निशाका सुवर्ण, मशाका ऐसे याद रखना है। मशाका मूल्य की दृष्टि से सबसे निम्न और निशाका सबसे उच्च मूल्य वाली मुद्रा थी। Question number forty four, forty, Boghaz Koi महत्वपूर्ण है क्योंकि क्योंकि यहाँ से हमें अभिलेख वगैरह प्राप्त हुए हैं, तो जो भी देवी देवताओं का नाम उल्लेख था वो सब हमें प्राप्त हुआ है। एशिया माइनर स्थित बोगोज कोई से चौदहवीं शताब्दी ईसा पूर्व के अभिलेख में ऋग्वैदिक काल के जो भी देवता थे यानी कि इंद्र, वरुण, मित्र, नासत्य, इनका उल्लेख मिलता है। इससे ज्ञात होता है कि वैदिक आर्य ईरान से होकर ही भारत में आए होंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, निम्नलिखित में अभिलेखों में कौन सा ईरान से भारत में आर्यों के आने की सूचना देता है? तो बोगोज कोई है। अभिलेख के बारे में पूछा है, अभी जो अभी हमने देखा फोर्टी में वही है, सेम क्वेश्चन है। ओके, एक बार ज़रा इसके हम देख लें क्वेश्चन कितने हैं इसमें। हमने फोर्टी वन पे हैं अभी, सॉरी, तो हमारे क्वेश्चन है नाइन्टी एट, लगभग हंड्रेड क्वेश्चन है, ठीक है। और हमारा आधे घंटे का वीडियो हो चुका है, चलिए कोई नहीं, करते हैं जितना हो सकता है। फोर्टी वन हो गया हमारा, फोर्टी टू पे आ जाइए। चौदहवीं शताब्दी सदी ईसा पूर्व का एक अभिलेख जिसमें वैदिक देवताओं का वर्णन है, बोगोज कोई है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, किसने आर्यों के आदि देश के बारे में लिखा है? तो बाल गंगाधर तिलक ने लिखा है। आर्यों के आदि देश के बारे में बाल गंगाधर तिलक ने लिखा। तिलक ने यह मत व्यक्त किया था कि आर्यों का आदि देश उत्तरी ध्रुव है, किंतु तिलक का यह मत इतिहासकारों में मान्य नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, जिस ग्रंथ में पुरुष मेध का उल्लेख हुआ है वो कौन सा है? <coughs> सॉरी, पुरुष मेध प्रमुख यज्ञ है। ठीक है, एक सेकेंड, थोड़ा सा छोटा कर दे रहे हैं। तो पुरुष मेध क्या है? एक यज्ञ है। यह शुक्ल यजुर्वेद के तीसरे अध्याय, कृष्ण यजुर्वेद, शुक्ल यजुर्वेद के शतपथ ब्राह्मण तथा कृष्ण यजुर्वेद के तैत्तिरीय ब्राह्मण में वर्णित है। अतः प्रश्न में दिए गए विकल्पों में तीनों मौजूद होने के कारण कोई उत्तर नहीं दिया जा सकता। यद्यपि अनेक इतिहासकारों ने केवल शतपथ ब्राह्मण की चर्चा करते उसमें करते समय उसमें पुरुष मेध यज्ञ की चर्चा करते हैं, मतलब शतपथ ब्राह्मण में। तो ये सब कुछ बोल दिया है इन्होंने, मुझे नहीं पता इसका आंसर क्या है। चिट भी मेरी पट भी मेरी। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर।
हो गया हमारा फोर्टी फोर, फोर्टी फाइव। शतपथ ब्राह्मण में उल्लिखित राजा विदेह माधव से संबंधित ऋषि कौन से थे? गौतम राहुगण थे, ऋषि गौतम राहुगण। आर्यों के पूर्व दिशा की ओर से और प्रसार से के विषय में शतपथ ब्राह्मण में वर्णित विदेध, शतपथ ब्राह्मण आर्य कहाँ से आए हैं? पूर्व दिशा की ओर से आए हैं। विदेध माधव की आख्यायिका उल्लेखनीय है। इसके अनुसार राजा विदेध माधव से संबंधित ऋषि कौन से थे? Gautam Rahugana. Question number forty six, मुझे बोलने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, खांसी आ रही है, तो ऐसा करते हैं एक दो क्वेश्चन और फिफ्टी तक कर लेते हैं, फिर आगे करेंगे, <coughs> कंटिन्यू करेंगे इसे, ठीक है। उत्तर वैदिक काल में निम्नलिखित में से किनको आर्य संस्कृति का धुर समझा जाता था? कौन थे भाई, पता करिए। तो ये थे कुरु और पांचाल। उत्तर वैदिक काल में, उत्तर वैदिक काल में नगरीकरण की प्रक्रिया प्रारंभ हो चुकी थी। कुरु, पांचाल इस समय के प्रमुख नगर बन गए थे तथा ये नगर उत्तर वैदिक सभ्यता के मुख्य केंद्र या धुर थे। टाइमलाइन बहुत ज़रूरी है, उत्तर वैदिक काल की बात कर रहा है ये, ठीक है। आ जाइए क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, गोत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम कहाँ हुआ था? तो ऋग्वेद में हुआ था। गोत्र शब्द का मूल अर्थ क्या है? गोष्ठ है, अर्थात वहाँ स्थान जहाँ समूचे कुल का गोधन पाला जाता था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म मुख्यतः क्या था? प्रकृति पूजा और यज्ञ पूजा। इस तरह के क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं, धर्म के बारे में, ठीक है, अर्थ के बारे में पूछा जाता है। पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म मुख्यतः प्राकृतिक पूजा और यज्ञ आधारित था। भक्ति तथा मूर्ति पूजा का उदय उत्तर मौर्योत्तर काल में हुआ था, ठीक है। प्रकृति की पूजा कर रहे हैं वो, यज्ञ कर रहे हैं, तो ठीक है, पूर्व वैदिक काल है। लेकिन फिर मूर्ति वूर्ति आ गई यार, किसकी पूजा करें समझ में नहीं आ रहा, चलो ठीक है मूर्ति बना देते हैं। मौर्योत्तर काल भक्ति करते हैं, ठीक है। <coughs> क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, ऋग्वैदिक काल में जनता निम्न में से मुख्यतः किसमें विश्वास करती थी? तो ये ऋग्वैदिक काल की बात हो रही है, बलि और कर्मकांड मतलब उस टाइम हाई पे, पीक पे था, मतलब हाई पीक पे नहीं बोलूँगी लेकिन हाई था, ठीक है। ऋग्वैदिक काल में लोग प्रकृति की शक्तियों, वैदिक देवता देव देवियों की प्रार्थना, यज्ञ, बलि, कर्मकांड निहित थे, इसमें विश्वास करते थे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, प्रसिद्ध दस राजाओं के युद्ध किस नदी के तट पर हुआ था? तो ये परुष्णी थी। दस राजाओं का युद्ध, दशराज्ञ बोलते हैं उसको, आधुनिक रावी नदी के तट पर लड़ा गया था। और इसमें कौन से राजा की जीत हुई थी? तो राजा सुदास थे, ठीक है। आगे का नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन से। Thank you.